साथियों, मिस्टर एक्स की तरफ से आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मित्रों, आज कुछ गहरी बातें मैं आपसे करना चाहता हूँ और जो लोग पूरा सुन सकते हैं उस ऑडियो को वही आगे सुने, जिसको समय ना हो वो प्लीज़ अपना टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम मुझे एक्सप्लेन करने में आपको लगेगा। पहली बात तो ये, जो लखनऊ में लाठीचार्ज हुआ दो नवंबर के दिन, उसको देखते हुए और जो कंडीशन है उसको देखते हुए मैं, जो मेरा खुद का ये डिसीजन है कि इस साल मैं दिवाली नहीं मनाऊंगा। मेरे इतने है तो मेरा हक नहीं बनता कि मैं अपनी दिवाली रोशनी में मनाऊं। हालांकि मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता किसी की नौकरी लगे या ना लगे, लेकिन मेरा इसमें कोई हित ना तो प्रभावित होता है ना हो रहा है। लेकिन मुझे बस मन में एक चीज़ कचोटेगी अगर मैं अपनी दिवाली अच्छे से मनाऊंगा तो। तो ये मेरा डिसीजन है, मुझे नहीं लगता मुझे कोई फोर्स कर सकता है। जैसा मेरा डिसीजन होगा तो मैंने डिसाइड किया है कि मैं इस साल दिवाली नहीं मनाऊंगा। आपको मैं फोर्स नहीं करूंगा, आपकी इच्छा है, आप मनाना चाहते हैं मनाइए, नहीं मनाना चाहते मत मनाइए। अब आते हैं मुद्दे के पर। मित्रों, अगर मुझसे कोई पूछे कि आपको सबसे बड़े गिफ्ट्स क्या मिले हैं इस दुनिया में, तो उन सब चीज़ों में सबसे बड़े गिफ्ट में जो गिफ्ट्स में जो मैं एक गिनती करूंगा वो गिनती करूंगा अपने दोस्तों की। मेरे मित्र ऐसे मित्र रहे हैं, आप सुनिए पूरी बात, उसका कारण भी मैं बताऊंगा। मेरे मित्र ऐसे मित्र रहे हैं कि ना तो उन्होंने मुझसे कभी जलन की, ना मैंने उनसे कभी जलन की। हमेशा मेरे साथ रहे हैं, चाहे जितना मैंने दिया उससे दस गुना ज़्यादा उन्होंने मुझे वापस दिया। शायद मैंने एक परसेंट दिया तो उन्होंने सौ परसेंट मेरे लिए करने की कोशिश की। तो इसलिए मैं शुक्रिया अदा करूँगा ऊपर वाले का कि मुझे ऐसे मित्र मिले। इसका मेन कारण ये रहा हमेशा कि मैंने कभी मित्रता जो की वो किसी की जात या बिरादरी देखकर कभी मित्रता नहीं की। मेरे कई दोस्त ऐसे हैं जो खेती भी करते हैं, कई दोस्त ऐसे हैं जो बड़ी बड़ी एमएनसी कंपनीज़ में अच्छी अच्छी पोस्ट पे काम भी करते हैं, जिनकी एक महीने की तनख्वाह भी शायद कई लाखों में होगी, लेकिन कई कभी कोई भेदभाव नहीं आया। तो ये सच्ची मित्रता होती है। आपके मित्र आपसे ना चिढ़ें, आपसे ना जलें, आपके साथ हमेशा सुख दुख में साथ रहें, वही सच्ची मित्रता है। जो मैं बीटीसी वालों की तरफ देखता हूँ तो दोस्तों, जो लोग आपके साथ पढ़ाई की, आपके साथ बीटीसी दी, आपके साथ टीईटी दी, आपके साथ लिखित परीक्षा दी, हर समय आपके साथ दुख सुख में खड़े रहे, लेकिन कुछ छः हज़ार में से पच्चीस तीस लोगों की वजह से आपके मित्र आपसे दूर हो गए। उन क्या शब्द नहीं है मेरे पास उन लोगों को कहने के लिए। शब्द ख़त्म हो जाते हैं मतलब शब्द ऐसे हैं कि मैं यूज़ नहीं कर पाऊँगा पब्लिक प्लेटफॉर्म पे। कुछ उन पच, कुछ कुछ चंद लोगों की वजह से आपकी मित्रता आपके साथ नहीं रही। ठीक है, दूसरा साइड इफ़ेक्ट क्या हुआ कि चलो ठीक है, मित्रता बड़ी मुश्किल से मिलती है, आप लोगों ने स्वार्थीपना दिखाया है, इसमें स्वार्थ अपना दिखाया है। ये आपकी भी गलती है कि कुछ मार्क्स के हिसाब से, कुछ जाति बिरादरी के हिसाब से आपने मित्र चूज़ किए अपने। आपने बांट दिया इस सब चीज़ों को। उन छः हज़ार के कुछ नेता लोगों ने इन सब पूरे बीटीसी परिवार को जात बिरादरी के नाम पर बांट दिया, नंबरों के नाम पर बांट दिया। हो सकता है आपसे अच्छे पढ़ने वाले बच्चे भी उसमें नंबर कम पा गए होंगे, उनको भी लोगों ने नंबर देखकर मित्र चूज़ किए। और हद तो तब हो गई जब इंसानियत नाम की चीज़ ख़त्म हो गई। उन लोगों का मजाक और उड़ाया जा रहा है जो आज आदमी लाठी खा रहा है। और किसकी गलती से? वो उन सिर्फ पच्चीस तीस लोगों की गलती की वजह से लाठी खा रहा है। गलती उनकी नहीं है, फिर भी लाठी खा रहा है, उनकी मजाक उड़ाई जा रही है। खैर देखिए, आपकी सोच है, आपकी सोच को सलाम। मैं हर एक लाख सात हज़ार व्यक्ति से सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप मुझे बताइए, आपने जो नेता चूज़ किए हैं, क्या उनमें जातिवाद नहीं है? क्या उन्होंने जातिवाद का जहर नहीं घोला? क्या उन्होंने आपको बांटने का काम नहीं किया? क्या ये भर्ती अगर आज फंसी हुई है तो किसकी वजह से फंसी हुई है? क्या तीस तैंतीस वालों की वजह से फंसी हुई? नहीं दोस्त, ये भर्ती जो फंसी हुई है ये उन स्वार्थी लोगों की वजह से फंसी हुई है। और मैं सबसे बड़े बेवकूफ़ उन लोगों को बोलूँगा जो इन लोगों को सपोर्ट करते रहे हैं। ये ये इसी तरह के लोग हैं जैसे नेताओं को आप सरकार में लेके आते हैं। अगर ये कल के दिन कुछ इस, आपकी बेवकूफ़ी है कि आप ऐसे नेता चुनते हैं, चाहे देश के मामला हो चाहे आपके बीटीसी का मामला हो, आपने नेता ही ऐसे चुने हैं जिन जो खुद दोगले हैं। अगर ये नेता आगे इसी तरह के नेता आप सत्ता में चुनते हैं और उस वो आपका शोषण करते रहते हैं। आप इस चीज़ को समझ के देखिएगा कि आपको तोड़ने का काम किसने किया है। आज ये भर्ती अगर रद्द की कगार पर खड़ी है, और मैं दोस्तों ये बात आपको पूरे आपकी जो मानसिक शांति छीन ली है, चयनित होकर भी आप अशांत हैं, अपने घरों से दूर पड़े हुए हैं। और एक बात बता दूं, ये यू ये उत्तर प्रदेश है, यहाँ पे हर सरकार आती है दूसरे दूसरे की की गई भर्तियों को रद्द करती है। और ऐसा कोई इसमें नामुमकिन काम नहीं है, भले ही वो आप कितने भी लीगल क्यों ना हो, आप कोर्ट के चक्कर लगाते रहिए, जैसे आज तीस तीस तैंतीस वाला लगा रहे हैं, फिर आप पूरे एक लाख सात हज़ार लगाइएगा कोर्ट के चक्कर, कोई बड़ी बात नहीं है सरकारों के लिए। लेकिन इसको तोड़ने का काम किसने किया है, इसमें आपकी गलती है, आपकी है, बाद में दूसरों को दोष देना बाद की बात है। और मैं अब उनको बेवकूफ़ कहूँगा जो लोग इनका अभी भी सपोर्ट कर रहे हैं। ये गर्त में गया है सारा काम तो इन कुछ हैं, कुछ चंद लोगों की वजह से। मेरे भी कुछ सगे संबंधी इन छः हज़ार में चयनित हैं। आज मैं आपको कड़वी बात बता दूं, बिल्कुल सगे संबंधी। अगर किसी को शक हो तो मैं नाम, रोल नंबर भी प्रोवाइड करा सकता हूँ। लेकिन उन्होंने कभी मेरी इस बात का कभी बुरा नहीं माना कि मैं उनके क्यों खड़ा हूँ, क्योंकि उन्हें ये लगता है कि मैं सही के साथ खड़ा हूँ।
तो उनकी जो सोच है वो इस चीज़ से सब चीज़ों से ऊपर चली गई, इसलिए वो इन सब चीज़ों को एक्सेप्ट करते हैं। आप लोगों की सोच वहीं पर है, इसलिए आप इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे। आपको सिर्फ अभी अपना स्वार्थ दिखाई दे रहा है। दोस्तों मैं बताऊं, दोस्ती से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती। आज आप चयन हो भी लेंगे, सारी चीज़ हो जाएंगी, इनका भी शायद बाद में अगली भर्ती में चयन हो जाएगा, आप बराबर समकक्ष आगे खड़े हो जाएंगे, लेकिन आपको कभी सम्मान की नज़रों से नहीं देखा जाएगा। मैं आपको ये बता दूँ, ना तो बीटीसी परिवार में, ना शिक्षक संघ में, कहीं कभी भी आपको सम्मान की नज़रों से नहीं देखा जा सकेगा। आप आगे आपकी सोच है। मैं चाहता हूँ जितने लोग मेरी बात सुने ही हर एक लाख सात हज़ार व्यक्ति तक ये बात पहुँचे। दूसरी बात दोस्तों ये है कि आज जो मेरठ में प्रदर्शन हुआ उसमें संख्या काफ़ी असंतोषजनक रही। जो लोग आए उनको बहुत बहुत धन्यवाद, और जो ना आए वो अपना हिसाब लगा लें, उनको मैं क्या बोलने वाला हूँ आप खुद समझ लीजिएगा, ज़्यादा मैं कुछ बोलूँगा नहीं। मैं चीज़ पूछना चाहता हूँ दोस्तों, यार आप किस मिट्टी के बने हुए मेरठ वाले लोग, यार मैं ये पूछना चाहता हूँ आप में इतनी बुज़दिली कहाँ से आ गई? आप तो वो लोग हो जो मतलब रावण को भी अपनी बेटी का हाथ दे देते हो, समझ रहे हो? मंदोदरी कहाँ की थी? मेरठ की थी। आप रावण को अपनी बेटी दे सकते हो, इतनी हिम्मत है आप में, आप समझ रहे हैं? लेकिन फिर भी यार आते क्यों नहीं हो, मुझे ये समझ में नहीं आती, क्यों बेइज्जती कराने पे तुले हो? वेस्ट यूपी का सारा नाम ख़राब करके रखा हुआ है। कभी तो आया करो। मेरठ में मेरठ में नहीं आ रहे हो यार, कमाल है। पैंतीस कॉलेज हैं, पैंतीस कॉलेज बीटीसी के, एक एक कॉलेज में एक एक आदमी तो कम से कम तीस तैंतीस पीड़ित होगा ही, फिर भी नहीं आते हो। खैर आपकी सोच है, आपको क्या समझाऊं मैं, और इससे ज़्यादा कुछ समझा नहीं सकता हूँ। बाकी मित्रों सबसे ज़रूरी बात यह है कि कुछ ईमेल किए गए थे आज अभिजीत मुखर्जी जी को, जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वेस्ट बंगाल से। उन्होंने हमें कहा है कि वो हमारी बात आगे रखेंगे। उनका रुतबा आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़ा रुतबा है, आप जितना सोच सकते हैं उससे बड़ा रुतबा है उनका। तो आप सभी लोग उनको मेल करिए, मेल आईडीज़ आपको शेयर कर दी गई हैं। दूसरी एक human rights dot N I C dot in एक साइट है, उसका नंबर भी आपको दिया गया है, एन जी ओ है। अगर N H R C, S H R C, state human rights commission और नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन आपकी बात को सुनने से या नहीं सुनते हैं तो वो एन जी ओ है, आप उसको भी उसकी हेल्प ले सकते हैं, उसमें भी कंप्लेंट करिए लगातार। और जो आपने ट्विटर और मेल का अभियान चलाया है बहुत ही सराहनीय है, इसको बंद मत करिएगा। आपकी जैसे ही तारीफ़ करते हैं आप सब काम बंद कर देते हैं, दोस्तों ऐसा नहीं है, लगातार जारी रखेंगे तभी काम चलेगा। और आप ये समझ लीजिए आपने जो लड़ाई लड़ी है बहुत हिम्मत के साथ आज तक लड़ी हुई है, तभी आप इस मुकाम पर खड़े हुए हैं जिस सिचुएशन में आपके साथ पूरा देश खड़ा है। अभी आगे की क्या रणनीति होगी वो हम आपको बता देंगे जैसा भी होगा। दूसरा मित्रों ये है, आपको पता, ये सब पता है कौन फर्जी तरीके से अंदर हुआ है, किस दलाल के थ्रू हुआ है, ये भी इतने हैं जो फर्जी तरीके से अंदर हो, नाम लेने की आवश्यकता नहीं है, आप जानते हैं सबको, सबकी डिटेल्स जो जिस जिसका आपको पता है, जो जिसने कुछ भी किया है, कॉपी पीएनपी में जाके लिखी है तो भी हैंड राइटिंग स्पेशलिस्ट होते हैं, वो बता सकते हैं कि कौन सी ओएमआर पे कब की लिख, लिखाई है और अंदर की कॉपियों में कब के लिखाई है। तो मुझे पता है किसने कॉपियाँ कहाँ कहाँ लिखी हैं, सब मुझे इस बात का पूरी जानकारी है। किसने कहाँ कॉपियाँ लिखी हैं, नाम नहीं लूँगा, सबका पता है। चाहे विद्यार्थी हो, चाहे गुरु हो, सबका पता है कि किसने कितने एडजस्टमेंट किए हैं। समझ रहे हैं? तो मित्रों, जिस जिसके आपको नॉलेज में है जितने लोग, वो सीबीआई को सीधे कंप्लेंट करिए उनके बारे में, लेकिन आपको श्योर होना चाहिए, उसमें गड़बड़ियाँ मिलनी चाहिए। और किस तरह से उसने किया है वो भी बताइएगा कि सॉल्वर बिठाया, क्या किया, क्या नहीं किया, वो सब बताइएगा आप, जो भी किया है। उस तरह की जिस तरह से उसने गड़बड़ी की है वो सब बताइएगा, किसके थ्रू की है वो बताइएगा सीबीआई को। अब बात सिर्फ नौकरी की नहीं है, अब बात भ्रष्टाचार की हो चुकी है। अपने आत्मसम्मान के लिए तो कम से कम लड़िए। जिसका आत्मसम्मान मर गया उसमें कुछ भी ज़िंदा नहीं बचा। ठीक है, आपकी right to life with live, मतलब राइट टू लाइफ ही होता है टू लिव विद डिग्निटी, आपको सम्मान के साथ रहने का अधिकार, ये संविधान का अनुच्छेद 21 आपको देता है। वो ही वायोलेट हो जाएगा तो मतलब क्या बचेगा? ज़िंदगी कुत्तों, बिल्ली या जानवरों वाली ज़िंदगी जी के क्या करोगे? आपकी आपकी इशारे में तो बेइज्जती हो ही चुकी है। आपने बोला होगा घरों में कि पास हो रहे हैं, हो गए फेल, कितनी बड़ी अपमान है। इस अपमान का बदला कैसे लोगे? संवैधानिक अधिकारों का के लिए कैसे लड़ाई लड़ोगे? अपना अधिकार जानो, संवैधानिक तरीकों से लड़ना सीखो, हर तरीके से। जो तरीके आते हैं, डरने की ज़रूरत किसी से नहीं है दोस्तों। सरकारें आई हैं और चली जाएंगी, ठीक है। संविधान परमानेंट है, परमानेंट रहेगा। आप नागरिक परमानेंट हैं इस देश के, वरना परमानेंट रहेंगे। आज कोई है मुख्यमंत्री, कल कोई और होंगे, परसों कोई और होंगे, लेकिन आप नागरिक इस देश के भाग्य विधाता हैं, आप इस देश में हमेशा रहेंगे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा और मैं सभी लोगों से बोलूँगा कि इस चीज़ पर थोड़ा सा सोचिएगा, सोचिएगा, समझिएगा, विचार करिएगा। बाकी बात गलत लगे तो खैर गलत लगने की तो कड़वी बात तो गलत लगती ही, गलत सही बात तो कड़वी लगती ही है। ठीक है।